हेलो एवरीवन, class-8 हम यहाँ डिस्कस कर रहे हैं, एनसीईआरटी की बुक है आपकी और चैप्टर सेकंड एक्सरसाइज 2.1, ठीक है। आप लोग ओपन करेंगे एनसीईआरटी बुक, उसमें आपको देखेगा second chapter linear equation in one variable, ठीक है ना। तो उसकी एक्सरसाइज 2.1 हम स्टार्ट करेंगे। यहाँ पे इसके कुछ क्वेश्चन हमने पहले वीडियो में डिस्कस किया था और हमने उस वीडियो में जाना था कि लीनियर इक्वेशन क्या होती हैं और इक्वेशंस कैसे आपकी फॉर्म करती हैं, कैसे बनती हैं, या और linear equation in one variable क्या होता है, कैसे वो बनते हैं, और उसका जो फॉर्म, जनरल फॉर्म था वो भी हमने वहाँ पे डिस्कस किया था। और इस एक्सरसाइज के फर्स्ट के 3 क्वेश्चन हमने उसमें सॉल्व किए हैं, आप लोग उस वीडियो को देख सकते हैं। हम आज यहाँ पे डिस्कस करेंगे फोर्थ क्वेश्चन के बाद, ठीक है। तो फोर्थ वाला जो क्वेश्चन आपका वो क्या है, देखो सॉल्व द फॉलोइंग इक्वेशन। आपको क्या जो इक्वेशंस दे रखी हैं उनको क्या करना है, सॉल्व करना है। सॉल्व करने का मीन्स यहाँ पे ये है कि जो आपकी एक्स की वैल्यू है, एक्स की वैल्यू को फाइंड आउट करना है। मीन्स एक्स के प्लेस पे आप क्या रखें कि ये इक्वेशन आपकी बैलेंस हो जाए या सेटिस्फाई करे उसको, ठीक है। तो इसका सॉल्यूशन करते हैं हम, सॉल्यूशन पे हम लेंगे। देखो फिर इसका, अब मैंने क्या कहा था, देखो पहली वीडियो में हमने आपको ध्यान में होगा, मैंने बोला था कि जो वेरिएबल होगा, वेरिएबल को हम लेफ्ट हैंड साइड रखेंगे और जो कांस्टेंट होंगे उनको राइट हैंड साइड प्लेस किया जाएगा, ठीक है। यहाँ पे वेरिएबल कौन सा, कौन सा है, सबसे पहले तो हमने आइडेंटिफाई करना पड़ेगा कि वेरिएबल कौन सा टर्म है और कांस्टेंट कौन सा है। तो यहाँ पे वेरिएबल आपका एक्स है, एक्स रहेगा आपका लेफ्ट हैंड साइड, ठीक है, इक्वल्स टू, और जो राइट हैंड साइड कांस्टेंट हमेशा राइट हैंड साइड में रहेंगे, तो 17 अपॉन सेवन कांस्टेंट। अब ये भी आपका क्या है, कांस्टेंट है, तो इसको भी हम क्या करेंगे, राइट हैंड साइड में लेंगे। अब थ्री अपॉन सेवन जो है उसके आगे प्लस का साइन है, कुछ भी साइन नहीं है, मीन्स प्लस होगा, ठीक है ना। तो प्लस है तो उधर जाके ट्रांसपोज हो जाएगा, तो आपका क्या बन जाएगा, ये नेगेटिव बन जाएगा, मीन्स माइनस ले लेंगे हम यहाँ पे, ठीक है। तो माइनस थ्री अपॉन सेवन, ठीक है। अब हम यहाँ पे लिखेंगे ये हुआ क्यों, इसका मीन्स क्या हुआ कि इसको इधर भेजने का मीन्स इसको हम बोलेंगे ट्रांसपोजिंग, ठीक है ना। इसको हम लिख देंगे ट्रांसपोजिंग। किसको ट्रांसपोज किया फिर हमने, थ्री अपॉन सेवन टू किधर, आर एच एस। मैंने आपको पहले भी बताया था left hand side and right hand side, तो हमने थ्री अपॉन सेवन को राइट हैंड साइड क्या कर दिया, ट्रांसपोज कर दिया, तो इतना आ गया। अब इसको सॉल्व कर लेंगे सिंपली, एलसीएम इसका हो गया सेवन, ठीक है, और इधर कितना हो गया सेवनटीन, सेवन वन जा सेवन, और वन से सेवनटीन करेंगे तो सेवनटीन माइनस वन जा वन से थ्री करेंगे तो थ्री इक्वल्स टू कितना आ गया, एक्स इक्वल्स टू सेवनटीन में से थ्री गया तो फोर्टीन अपॉन सेवन, ठीक है, इतना आया। नेक्स्ट आप इसको कट कर सकते हैं, डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो सेवन से फोर्टीन डिवाइड हुआ तो एक्स इक्वल्स टू टू आ गया आपका आंसर, इसका सॉल्यूशन, ठीक है। हम देखते हैं इसका सेकंड फिफ्थ पार्ट।
फिफ्थ क्या कह रहा है देखो, सिक्स एक्स प्लस ट्वेल्व, ठीक है। तो सिंपल सा हम देखते हैं यहाँ पे। <clears throat> देखो सबसे पहले तो आइडेंटिफाई करो यहाँ पे वेरिएबल कौन सा है। वेरिएबल आपका सिक्स एक्स वाला टर्म क्या है, वेरिएबल है, मीन्स आपने एक्स को फाइंड करना है तो एक्स तो रहेगा आपका लेफ्ट हैंड साइड में ही, ठीक है, equals to two twelve constant है, इधर रहेगा। अब ये सिक्स ही किसमें है, इसमें मल्टीप्लाई में है, ठीक है ना। हम इसमें सिंपल सा ये बोल सकते हैं, या तो आप डायरेक्टली लिख सकते हो या, या हम एक चीज और कर सकते हैं, इसको dividing means six x variable वाले को यहीं पे रख लो, ठीक है। अब इस सिक्स को हटाना है, इस सिक्स को हटाने के लिए डिवाइडिंग बोथ साइड बाई किससे, सिक्स, सिक्स से अगर हम डिवाइड कर दें तो हम यहाँ पे लिख लेंगे डिवाइडिंग, नीचे लिख लेते हैं, इसमें नीचे पे आ जाएगा डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाई किससे करेंगे हम, सिक्स से, क्योंकि हमने सिक्स को हटाना है यहाँ से, ठीक है। तो दोनों साइड हम सिक्स से डिवाइड करेंगे, तो डिवाइड करने पे कितना हो जाएगा आपका, देखो सिक्स एक्स एंड ट्वेल्व, तो डिवाइड किया हमने, सिक्स इधर भी आया, सिक्स इधर भी आ गया, दोनों साइड सेम साइड हम कर, दोनों साइड हम सेम नंबर से डिवाइड कर सकते हैं, ठीक है। तो सिक्स से सिक्स आपका कैंसिल आउट हो गया, सिक्स से ट्वेल्व कैंसिल आउट हुआ, तो यहाँ पे वन वन बचा आपका, तो एक्स लिख दिया हमने इक्वल्स टू सिक्स कितने जा, टू जा, ठीक है। तो इतना आपका ये सॉल्यूशन आ गया इसका, ठीक है। तो नेक्स्ट हम देखेंगे इसका सिक्स्थ पार्ट। सिंपल से क्वेश्चन है आपके, सिक्स्थ पार्ट आपका t upon five equals to ten, ठीक है ना। तो ये हो गया। अब हम इसका सॉल्यूशन जब करेंगे तो सॉल्यूशन करने में हम क्या करेंगे, देखो यहाँ से हमने टी को फाइंड करना है, टी को तो यहीं पे रखेगा, ठीक है, टी अपॉन फाइव ये हो गया। अब इस फाइव को हटाना हमने, फाइव को हटाना मीन्स यहाँ पे डिवाइड है, ठीक है ना, फाइव किसमें डिवाइड में, हाँ, तो हम ये देखो यहाँ पे मल्टीप्लाई में था, ऊपर सिक्स किसमें था, मल्टीप्लाई में था, तो हमने डिवाइड किया। अब यहाँ पे कि फाइव किसमें डिवाइड में है, डिवाइड में है तो क्या करेंगे, मल्टीप्लाई कर देंगे, ठीक है, क्लियर हो गया इतना। और उससे पहले वाले क्वेश्चनों में अगर ऐड और सब्सट्रैक्ट में हो जाएगा उसको ट्रांसपोज कर लेंगे हम, ठीक है। तो यहाँ पे हम मल्टीप्लाई कर देते हैं, किससे करेंगे, फाइव से, क्योंकि फाइव से फाइव कट जाएगा फिर आपका। अगर इधर मल्टीप्लाई कर रहे हैं तो इधर भी मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है, फाइव से। तो हम यहाँ पे लिख देंगे multiplying both side by multiplying both sides by, किससे मल्टीप्लाई किया फिर हमने, फाइव से, ठीक है, जिसको हटाना था, तो फाइव से मल्टीप्लाई किया तो फाइव से फाइव कटा, t equals to ten five जा फिफ्टी, ठीक है, ये इसका सॉल्यूशन बन गया। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं हम इसका seventh, two x upon three equals to eighteen.
ठीक है, अब इसका जब सॉल्यूशन आप करोगे तो देखो x है, हटाना किसको, टू को भी है, थ्री को भी है, ठीक है। तो आप क्या कर सकते हो, इसको टू अपॉन थ्री है तो हम यहाँ पे लिख सकते हैं मल्टीप्लाइंग, पहले तो इतना ही लिख लेते हैं, two x upon three multiply. अब मल्टीप्लाई किसको करें हम, टू अपॉन थ्री है, टू अपॉन थ्री है, टू को भी हटाना है, थ्री को भी। अगर हम थ्री अपॉन टू से मल्टीप्लाई करें तो कितना हो जाएगा, देखो थ्री से थ्री घटा, टू से टू घट गया, हट गए ना दोनों, थ्री से थ्री है, टू से टू हट जाएगा, तो इक्वल्स टू एटीन वही रहेगा आपका। मल्टीप्लाई यहाँ किससे मल्टीप्लाई किया था हमने, थ्री अपॉन टू से, ठीक है। तो इसको भी यहाँ कर देंगे, यहाँ पे हम लिख देंगे multiplying, multiplying both sides by किससे किया फिर, three upon two, three upon two से दोनों साइड मल्टीप्लाई किया, तो थ्री से थ्री कैंसिल आउट, टू से टू कैंसिल आउट, ठीक है, आपका बचा टू इक्वल्स टू, यहाँ पे भी कैंसिल हो सकता है, टू से एटीन कितने जा, नाइन जा, तो नाइन से थ्री मल्टीप्लाई हुआ, नाइन इंटू थ्री लिख लेते हैं यहाँ पे, तो x equals to twenty seven, ठीक है, इतना ये इसका सॉल्यूशन बना। नेक्स्ट पार्ट आपका हम यहाँ पे बनाएंगे अब next part, eighth, eighth part, ठीक है। तो एट्थ में क्या आपका one point six equals to y upon one point five, one point five. तो यहाँ पे क्या है, देखो y को आपने फाइंड करना है, तो हम इसमें सिंपल सा लिख लेंगे, कितना आ जाएगा आपका y अपॉन वन पॉइंट फाइव, ठीक है, इक्वल्स टू वन पॉइंट सिक्स। हटाना है किस, किसको आपने, वन पॉइंट फाइव को हटाना है, y तो यहीं पे रहेगा, y तो हमने फाइंड करना है, तो y upon one point five into जिसको हटाना है उससे मल्टीप्लाई कर दोगे, one point five equals to one point six into one point five. तो हमने किया क्या यहाँ पे, मल्टीप्लाई किया बोथ साइड, ठीक है ना। तो हम यहाँ लिख देंगे मल्टीप्लाइंग बोथ साइड्स बाय वन पॉइंट फाइव, ठीक है। दोनों साइड हमने क्या किया, वन पॉइंट फाइव से मल्टीप्लाई किया, ठीक है। तो कितना आ गया आपका, one point five, one point five cut गया, तो y इक्वल्स टू कितना आ गया, इसको मल्टीप्लाई करोगे तो ये बन जाएगा आपका eighty eight twenty four, one two, two digit से पहले पॉइंट ये लग जाएगा। तो इसको सिंपल सा हम लिख सकते हैं कितना, टू पॉइंट फोर। तो y की वैल्यू निकल गई आपकी कितनी, टू पॉइंट फोर। ये इसका सॉल्यूशन। नेक्स्ट पार्ट देखते हैं इसका, ninth, ninth part, seven x minus nine equals to sixteen, ठीक है। तो हमने फाइंड क्या करना है, एक्स वाला पार्ट, तो एक्स वाले को यहीं रखेंगे हम, seven x equals to sixteen, ये उधर जाके कितना हो जाएगा आपका, प्लस का नाइन, ठीक है। तो हमने यहाँ पे क्या किया, ट्रांसपोज किया, ट्रांसपोजिंग, किसको ट्रांसपोज किया आपने, ट्रांसपोजिंग नाइन To R H S, right hand side में हमने भेज दिया किसको, नाइन को, ठीक है। तो इतना आ गया। नेक्स्ट आपका बन जाएगा सेवन एक्स इक्वल्स टू, इसको ऐड करोगे तो कितना बन जाएगा, ट्वेंटी फाइव, ठीक है। तो अब उसके बाद आपने क्या करना है, सेवन हटाना है, सेवन मल्टीप्लाई में है तो सेवन मल्टीप्लाई में सेवन को हटाने के लिए क्या करोगे आप, डिवाइड करोगे, ठीक है ना। तो क्या करोगे यहाँ पे seven x upon seven equals to twenty five upon seven, तो हम यहाँ पे लिख देंगे dividing both sides by seven, दोनों साइड आपने क्या किया, सेवन से डिवाइड किया, तो सेवन से सेवन कटा, x equals to twenty five upon seven, ये इसका सॉल्यूशन, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट लेते हैं अब इसका tenth part, tenth part fourteen y minus eight equals to thirteen, ठीक है ना इतना। तो अब उसके बाद हम लेंगे इसमें <clears throat> y वाला फाइंड करना है अपने y, तो y वाले पार्ट को रखेंगे इधर left side equals to thirteen, eight चले जाएगा उधर, इधर माइनस है तो वहाँ जाके क्या हो जाएगा, प्लस हो जाएगा, ठीक है। तो हमने किया क्या यहाँ पे ट्रांसपोज किया, तो हमने यहाँ पे लिखेंगे ट्रांसपोजिंग, किसको ट्रांसपोज कर रहे हैं हम, एट को भेज रहे हैं ना उधर, ट्रांसपोजिंग एट टू कहाँ, आर एच एस, क्लियर है इतना। Next fourteen y equals to इसको ऐड करोगे तो कितना बन गया आपका ट्वेंटी वन, ठीक है। अब उसके बाद फोर्टीन को हटाना है आपने यहाँ से, फोर्टीन मल्टीप्लाई में तो डिवाइड कर दोगे, fourteen y upon fourteen equals to twenty one upon fourteen, तो किया क्या हमने, डिवाइड किया, डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाई किससे डिवाइड कर रहे हैं हम, फोर्टीन से, ठीक है इतना। तो फोर्टीन से फोर्टीन कटा, ये भी कटा आपका, तो y यहाँ पे कटा तो कित-, किससे कटा, सेवन से, सेवन थ्री जा और सेवन टू जा, तो y की वैल्यू निकल गई सेवन अपॉन थ्री, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट है इसका इलेवेंथ, इलेवेंथ आपका seventeen plus six p equals to nine, ठीक है। तो इस पर भी सेम वही बनेगा जैसे ऊपर किया था हमने, सिक्स पी तो यहीं रहेगा आपका, नाइन माइनस सेवनटीन इधर आ गया आपका, इधर प्लस था तो उधर जाके क्या हो जाएगा माइनस। तो हमने किया क्या यहाँ पे ट्रांसपोज, वही ट्रांसपोजिंग, किसको ट्रांसपोज कर रहे हैं हम, seventeen to R H S, right hand side में हमने इसको भेजा, ठीक है। इसको सॉल्व करेंगे तो कितना बन जाएगा, सिक्स पी इक्वल्स टू, इसको माइनस करो, हम्म, कितना आ गया आपका, अ, एटीन, ठीक है, सॉरी एट, कितना बना है, एट हो गया आपका, माइनस का एट, ठीक है। इतना माइनस क्यों आया, क्योंकि बड़ा नंबर सेवनटीन है, सेवनटीन के आगे क्या है माइनस, तो माइनस एट, ठीक है। पी फाइंड करेंगे तो six P upon six equal to minus eight upon six, six को हटाना है तो बोथ साइड क्या कर देंगे हम, सिक्स से डिवाइड करेंगे। तो यहाँ पे लिख दिया डिवाइडिंग बोथ साइड्स बाय किससे, सिक्स, ठीक है। सिक्स से हमने बोथ साइड डिवाइड किया, ये कट हुआ, ये भी कट हुआ आपका, तो पी बचा, इधर बचा कितना, ये कटा आपका टू से, टू कितने जा, फोर जा और टू थ्री जा सिक्स, तो ये इसका सॉल्यूशन बना, ठीक है। नेक्स्ट पार्ट है इसका ट्वेल्थ पार्ट। ट्वेल्थ पार्ट आपका x upon three plus one equals to seven upon fifteen. इस वाले पार्ट को आप खुद अपने तरीके से इसको सॉल्व करोगे, सेम इन्हीं मेथड्स को यूज करके। ये आपके लिए आ, एक वर्क है, ठीक है। आप इसको सॉल्व करोगे और अगर नहीं आ पा रहा तो आप मेरे को बता सकते हो, फिर हम इसको सॉल्व कर लेंगे, ठीक है। फिर नेक्स्ट वीडियोज में हम आगे अगली इसकी एक्सरसाइज को डिस्कस करेंगे, ठीक है। आप लोग इसको कीजिए। Okay, thank you.